इंडिया साउथ अफ्रीका के बीच खेले जा रहे दूसरे और आखिरी टेस्ट मुकाबले में क्या रोमांचक मुकाबला देखने को मिला, जिस तरह से साउथ अफ्रीका पहले खेलते हुए 55 रनों पर ऑल आउट हो गई। और इस मुकाबले में टीम इंडिया की तरफ से मोहम्मद सिराज ने क्या शानदार गेंदबाजी की और छह विकेट निकाले। लेकिन वही जब टीम इंडिया खेलने आए तो वह भी थोड़ी लड़खड़ाती हुए। शुरुआत में रोहित शर्मा एलबीडब्ल्यू आउट हो गए, उसके बाद गिल 33 बनाकर आउट हो गए, लेकिन एक तरफ Virat Kohli ने अभी भी टीम इंडिया को संभाले रखा। वही एक नज़ारा देखने को मिला जब Virat Kohli ने Nandre Burger की गेंद पर अच्छे शॉट लगाए। तभी देखा गया कि दोनों बीच में तूतू मेमे हो गई। Virat Kohli Nandre Burger को उन्हीं की तरह घूरते नजर आए। उसके बाद बॉलर साउथ अफ्रीका के चुपचाप चले गए। जिस तरह से Virat Kohli ने ये दिखाया, यह वाकई में शानदार था।